भाजपा के लोग बौखलाए हुए हैं महागठबंधन की ताकत के सामने, उनको मालूम है कि उनके पास कोई वोट बैंक नहीं है, तो इस तरह की बातें सिर्फ इसलिए करते हैं ताकि पोलराइजेशन हो सके। उनको हम बता देना चाहते हैं कि नीतीश कुमार जी का bihar है, आप धर्म के नाम पर बांट कर राजनीति कर लीजिएगा, यह संभव नहीं है।
दावत इफ्तार से bihar की सियासत काफ़ी तेज हो गई है। वहीं बात करें तो सत्ताधर के जो हैं वो इफ्तार पार्टी दे रहे हैं और जो विपक्ष के नेताओं को बुला रहे हैं। और वहीं बात करें तो कल मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने भी दावत इफ्तार का पार्टी दिए थे, जिसमें BJP के नेताओं को बुलाया गया था, लेकिन BJP के एक भी नेता वहां नहीं पहुंचे। और वो कह रहे हैं कि bihar एक तरफ जल रहा है और दूसरे तरफ नीतीश कुमार दावत इफ्तार कर रहे हैं। इसे बात करने के लिए हमारे साथ हैं जदयू के प्रवक्ता Abhishek Jha.
की कतई आवश्यकता नहीं है। bihar में जिस तरह की चीज़ें घटी, जिस तरह से सुनियोजित साजिश थी, उसका पटाक्षेप आने वाले समय में हो जाएगा और स्थितियों को नियंत्रण में ले आया गया है। प्रशासन और सरकार की चाक चौबंदी का यह नतीजा है। दूसरी तरफ रमजान का पाक महीना चल रहा है, इस महीने में सभी पार्टियों की तरफ से इफ्तार पार्टी का आयोजन होता है। नीतीश कुमार जी ने भी इफ्तार पार्टी दी, सभी लोग उसमें शामिल हुए, लेकिन भाजपा के साथियों ने इफ्तार पार्टी में शामिल नहीं होकर और इस तरह के बयानों को देकर इन, इन बातों को साबित किया है कि उन लोगों के अंदर किसी खास समाज, समुदाय या धर्म विशेष को लेकर किस तरह नफरत और जहर का भाव है, और जिस तरह से वो लोग लगातार बयान दे रहे हैं सांप्रदायिक सौहार्द को ख़राब करने के लिए, अपनी राजनीति चमकाने के लिए, ये दुर्भाग्यपूर्ण है। हम सर्वधर्म समभाव के देश में रहते हैं, हमारी पार्टी का सम्मान करना, सबके साथ मिलजुल कर रहना।
लेकिन उनका कहना है कि आप किसी एक धर्म को मान रहे हैं। उनका यह कहना है कि आप हिंदू धर्म में कोई होली का त्यौहार नहीं मना रहे हैं, ना तिल संक्रांति में जो होता है वो नहीं कर, दही चूड़ा नहीं करते हैं आप लोग।
छोड़ दिया जाए, हमारी पार्टी के वरिष्ठ नेता, राज्यसभा के सांसद, पूर्व प्रदेश अध्यक्ष वशिष्ठ नारायण सिंह जी के द्वारा किस बड़े पैमाने पर चूड़ा दही का भोज दिया जाता था, मुख्यमंत्री जी किस तरह से छठ घाटों में घूमते हैं, प्रसाद खाते हैं, उनके यहाँ किस तरह से छठ मनाया जाता है, रामनवमी की शोभा यात्रा थी उसमें किस तरह से शामिल होते हैं, कोई भी बड़ा पूजन आयोजन होता है, चाहे वो दुर्गा पूजा हो, सरस्वती पूजा हो, किस तरह से मुख्यमंत्री जी पंडालों में जान, जाते हैं, आम जनता से मिलते नहीं दिखता है उनको। चूंकि उन लोगों के अंदर धर्म विशेष को लेकर नफरत का भाव है, तो उसी एंगल से पॉलिटिकल एजेंडा सेट करने की कोशिश करते हैं, जो दर्शाता है राजनीति के लिए खतरनाक है।
लेकिन उनका ये कहना है कि आप लोग वोट के लिए इस तरह से कर रहे हैं, जिस तरह से रामनवमी के दौरान जो घटना है उसको ये भी कर रहे हैं कि ये सरकार के द्वारा ही सोची समझी साजिश है, इसलिए कि वो अगर इस तरह के दंगे करवाएंगे तो मुस्लिम हैं लोग हैं जो उनके तरफ वोट देंगे और ये इफ्तार पार्टी इसीलिए इन लोग आयोजित कर रहे हैं।
नीतीश कुमार जी ने हमेशा वोटरों की चिंता की है, वोटों की चिंता कभी नहीं की है। हर समाज, हर वर्ग के लोगों के लिए काम किया है, तभी इतने वर्षों से bihar की जनता ने उनको अपना आशीर्वाद दिया है। भाजपा के लोग बौखलाए हुए हैं महागठबंधन की ताकत के सामने, उनको मालूम है कि उनके पास कोई वोट बैंक नहीं है, तो इस तरह की बातें सिर्फ इसलिए करते हैं ताकि पोलराइजेशन हो सके।
उनको हम बता देना चाहते हैं कि नीतीश कुमार जी का bihar है, आप धर्म के नाम पर बांट कर राजनीति कर लीजिएगा, यह संभव नहीं होगा।
तो आज आपके द्वारा, आज के पार्टी के द्वारा इफ्तार पार्टी का आयोजन किया गया, तो क्या BJP उसमें सम्मिलित हो सकती
देख, देखिए, ये देखने की चीज़ है कि किस तरह से नफरत उन पर हावी है कि वो शामिल होते हैं या नहीं होते हैं।
है? जिस तरह से विपक्षी को एकजुट करने की बात कही जा रही है, तो पवार ने एक बयान दिए थे कि जो अडानी का मामला है वो उसमें जेपीसी का जांच नहीं होना चाहिए।
मसले पर पूरा स्टैंड पार्टी का क्लियर किया है कि जब जनता की गाढ़ी कमाई दाव पर है और करप्शन की बात है तो हर स्तर पर जांच होनी ही चाहिए।
चलिए, ये थे हमारे साथ जदयू के प्रवक्ता Abhishek Jha. इन्होंने तमाम सवालों को जवाब दिया। इस तमाम खबरों को बने news4nation के साथ। नमस्कार।